हलो रिबान वेलकन ते मैं चैनल ट्रिपल फैटर आई होब आप सभी अच्छे एंड पॉजिटर ले सोच रहे हैं तो जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया उनका दिल से दनेवाद थैंके सो मच तो रिडिंग है मेसेज़ के लिए उनके दिल के मेसेज़स आज आपके लिए क्या है जानने कोशिश करते हैं रिडिंग जनरल है कलेक्टिव है फ्लीज इस बात का दिहान रिक्वेस्ट है तो रिडिंग स्टार्ट करते हैं विद वाल नोट की आज उनके दिल के मेसेज़स के आपके लिए अ प्रफिक्षि टेंटेंशन पुद रिटिंग में कि यह आप से कनेक्ट होने की खोशेश में है communication call message आ सकता है divine timing energy जो भी हो रहा है इश्वर की मज़ी है क्योंकि connection ही ऐसा है soul connection है soul mate connection है आप एक दूसरे के लिए जो feel करते हो वो ऐसे ही नहीं है कि वही किसी के लिए feel करा इस इस इनसान में लाखो बुर्याईया सही लाखो खामिया करें कैसे भी फैक लेकिन एक वक्त के बाद एक इनसान बदल ही जाता है बदलना पड़ता है और वो बदल के आ रहा है इसलिए तो वो आप के लिए बना है और जाने आज जाने में इसी इनसान के लिए यनिवर्स ने आपको भी बदला है बरना आपको भी इतना patience होना ये सब चीज़े आप में तो possible नहीं थी आप इस इंसान की वज़े से ही, इस connection की वज़े से ही actually अपने आप में बहुत ज़्दा changes ला रहे हैं किसी को दिखाने के लिए नहीं, अपने लिए जिना सिखना अपनी दुखों से कैसे हल निकाला है छुटका रहा पाने में हल निकालना है solution निकालना है तो उसका mindset अपका change हुआ है यह सारी चीज़े इसके हैं यह इंसान में transformation है और एक transformation आप में भी है आप में जो बदलाव है यह सारी चीज़े एक divine timing है जैसे दिवाइन चाहती थी कि दोनों में यह चीज़े बनले उनकी तरफ भी कर्मा की बात है कि जैसे heartbreak की energy है देल तूटा जा रहा है losses की feeling है तो वो सारी चीज़े यह इशारा कर रहे है कि यह भी अपने life की lesson सीख रहे है भी अपने life lesson सीख शुके है लेकिन उसकी वज़े से दोनों में जो stability आई है maturity आई है वो चीज़े एक दुसरे की तरफ खीच रही है क्योंकि ऐसा है ना कि अभी एक वक्त आ गया है जहां पे आप दोनों को मिलना ही है आपको angel number दिख रहे है टिपल वन है टिपल टू है टिपल फोर है angel number काफी सवाद दिख रहे है आपको butterflies दिख रहे है feathers दिख रहे है peacock दिख रहे है कितने सारी sign-in symptoms है आपको जिसे feel हो रहा है कि कुछ तो है जो बदल रहा है कुछ तो है जो आपके तरफ है रहा है कहीं न कहीं social media के through भी आपको indicate करना चाहते है कि ये आप से connect होना चाहते है या फिर connect नहीं भी हो रहा है तो उसका कोई reason है ये बताना चाहते हैं बहुत जदा attraction है आपके रहे और आप से दूर नहीं रह पाएंगे इसी energy पहुत जब स्ट्रॉंग है इनने आप से जो सच छुपाया है उसके लिए उनको बहुत जब तकलीफ हो रहे हैं कि नहीं या आपके साथ नहीं करना चाहिए था जो जूड बुला है ये सच छुपाया है किसी भी बारे में ना एक third party के बारे में कोई सच हो या कुछ भी हो अपनी हालात हो अपनी feelings हो feelings भी हो तो वो चीज़े ये relation में जो मैं सब होआ है ये जो बिगड़ा है टूटा फूटा है बिखरा सा है ये सब इनी की वज़े से है ये बात तो मानने लगे हैं My world roam around you इनकी दुनिया ना आपके पास ही में टक रही है I know literally आप इनकी energies को फिल को सेब इनका नाम दिखता है इनके जैसा person आसपास होने का ऐसास है और इनकी पास भी वही ऐसास है आपका नाम दिखता है आपके होने का ऐसास फिल होता है I know you trust me इन्हें पता है कि भले आप कितने भी नाराज सही भले आप कितने भी गुसा सही दिखाने रहे हैं जो भी है मुलब आप डिसकनेक्ट से हो रहे हैं लेकिन आप इनके पर रिश्वास करते हैं कि ये बुरे नहीं है बस इन से गलती होई गए ये मांते हैं ये आपके साथ बग बिताना चाहते हैं मिलना तो चाहते हैं I am waiting for your positive response आपका इंतजार इन है आपकी तरफ से एक positive response का इंतजार है I feel we are made for each other Again, so night वाली vibe है कि हम मिलने के लिए बने हैं एक दूसरे के लिए हैं I am trying to improvise self So इनकाना transformation के energy है ये अपने आप में बहुत ज़दा बदलाव ला रहे हैं महसूस भी कर रहे हैं You are more than just a friend शायद इन्होंने आपको friendzone किया था कहा था just like हम बस friends है But ये भी कहना चाहते हैं कि नहीं In message के सुरू at least ये कहना चाहते हैं कि आप सिफ एक दोस नहीं है दोस से कहीं वढ़ कर हूँ I don't know the reason behind this ये जो पर कुछ हो रहा है ये किसी रिष्टे का बिगड़ना आपके साथ जुड़ना आपके लिए तरह attraction फिल करना कितना भी दूर होने के और शिर कर फिर भी दिल का आफिक तरफ खीचे चलिया आना ये सारी चीज़े इनको समझे हैं कि ये क्या हो रहा है ये क्या हो रहा है अचनक से Let's show our power of unity to the world ऐसा है कि हो सकता है कि कुछ लोग आपके रिष्टे से बहुत ज़र जाते हैं या फिर लोग नहीं चाहते कि हम एक होंगे तो इनका ऐसा कहना ना की नहीं अभी एक सोच रहा है ठान लेते हैं कि हम unite होंगे हम एक होंगे और ये दिखाएंगे कि हम जब एक होंगे तो कितना positive चीज़ कर सकते हैं हम positivity कितना ला सकते हैं तो यह थे messages उनकी तरफ से I hope आपको कुछ guidance मिली हो like, share, subscribe करना न भूले personal reading के लिए link description box में है please कोई fake comment का जवाब ना दे thank you universe, thank you universe, thank you universe